हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। हम सभी लोगों के घरों पे इस प्रकार की बेकार बोरी आ ही जाती है और इसका कोई यूज नहीं होता है। तो आज हम इस प्रकार की बोरी से बहुत ही यूजफुल सी चीज़ बना के रेडी करेंगे और आज का ये आइडिया आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और जिन लोगों के घरों पे भी इस प्रकार की बोरी अभी पड़ी हुई है या जिनके घर पे इस प्रकार की बोरी अभी आने वाली है, तो आज का ये वीडियो उनके बहुत ही काम आएगा। तो सबसे पहले तो हम बोरी की कटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने 24 इंच लंबाई रखी है और 20 इंच चौड़ाई रखी है। तो सेम साइज पे आप लोग भी बोरी की कटिंग कर लीजिएगा या छोटा बड़ा साइज आप कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस प्रकार से चौक से निशान लगा के हम बोरी को कट कर लेंगे। तो सबसे पहले तो हमें जिस भी साइज पे organiser बनाना है तो उस साइज पे हम बोरी को कट कर लेंगे। बड़ा छोटा साइज आप कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो ये देखिए, बोरी की कटिंग हो गई है और इस प्रकार की बोरी का कोई भी यूज नहीं होता है, इसे हम अक्सर फेंक ही देते हैं, पर इससे आप बहुत सी यूजफुल सी चीज़ें बना के रेडी कर सकते हैं। तो आज के video में मैं एक आइडिया आपके साथ शेयर कर रही हूँ और ये आइडिया आप में से बहुत से लोगों के काम आएगा और बिल्कुल इजी तरीके से आज हम बहुत ही बड़े साइज पे बास्केट बना के रेडी करेंगे। तो ये देखिए, अब जिस साइज पे हमने बोरी को कटिंग किया है उसी साइज पे मैंने एक राइस बैग भी ले लिया है। तो ये देखिए, सेम साइज पे मैंने राइस बैग और ये ऊपर ये जाली वाली बोरी रखी है। और अब जिस प्रकार से मैंने इनको रखा है तो चारों तरफ हम इन पे सिलाई लगा लेंगे और बीच बीच पे भी ये देखिए मैंने सिलाई लगा के रेडी कर लिया है। तो ये एक हमारा पीस बन के रेडी हो गया है। अब हमको क्या करना है कि ये देखिए, इस प्रकार से मैंने फाइव इंच चौड़ी पट्टी ली है और किसी भी फैब्रिक की, कोई भी पुराने कपड़े की आप इस प्रकार से पट्टी ले लीजिएगा और इस पे हम पाइपिंग पट्टी लगा के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए, अंदर की तरफ से एक बार सिलाई लगाएंगे, फिर बाहर पलट के हम सिलाई करके पाइपिंग पट्टी लगा के रेडी कर देंगे। और बिल्कुल इजी तरीके से बहुत बड़े साइज पे हम बास्केट बनाएंगे। तो दोनों तरफ पहले हम पाइपिंग पट्टी लगा के रेडी कर लेते हैं।
दोनों तरफ किनारों पे हम पाइपिंग पट्टी लगा के रेडी कर लेंगे, जिससे कि जो हमारी ये बोरी की जो किनारे हैं वो निकलेंगी नहीं और जो हमारा जो बास्केट है उसका लुक भी अच्छे से आने लगेगा। या फिर आपके पास साड़ी से निकली कोई पुरानी लेस है तो आप उसे भी लगा सकते हैं किनारों पे। तो ये देखिए इस प्रकार से पाइपिंग पट्टी हम दोनों तरफ लगा के रेडी कर लेंगे और बिल्कुल इजी तरीके से, बिल्कुल बेकार चीज़ों से देखिएगा आप बहुत प्यारा बास्केट बन के रेडी होगा। तो ये देखिए अब इस प्रकार से बाहर की तरफ पलट के हम एक बार और सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए इस प्रकार से पाइपिंग पट्टी दोनों तरफ लगा के हमको रेडी कर लेना है। अब इस प्रकार से ये देखिए पलटेंगे, उल्टा करके रखेंगे ये बोरी को हम और दोनों तरफ किनारों पे पहले हम सिलाई लगा लेंगे। और बिल्कुल इजी तरीका है, जिसको थोड़ी सी भी सिलाई आती है तो वो इस प्रकार का बास्केट बना के रेडी कर सकता है और अपने घर को, अपनी अलमारी को अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रख सकता है। और बिल्कुल बेकार की चीज़ों से ही हम बना रहे हैं, कोई भी चीज़ हमको मार्केट से ख़रीद के नहीं लाना है। तो ये देखिए दोनों तरफ किनारों पे हम सिलाई लगा लेते हैं पहले और फिर हमको नीचे की तरफ से फोर फोर इंच का बॉक्स बना के रेडी करना है और फिर कटिंग करके हम organiser बना के रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए दोनों तरफ से मैंने सिलाई लगा ली है। अब नीचे की तरफ से ये देखिए फोर इंच पे हमको निशान लगाना है। इस प्रकार से हम फोर फोर इंच का बॉक्स बना के पहले रेडी कर लेंगे दोनों तरफ और फिर कटिंग कर लेंगे और फिर सिलाई लगा के हमारा प्यारा सा organiser रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए ये निशान लगाया है जहाँ पे हमने, वहीं से हम कटिंग कर देंगे दोनों तरफ।
तो दोनों तरफ कटिंग करने के बाद इस प्रकार से ये देखिए इस बोरी को हम पकड़ेंगे और दोनों तरफ सिलाई लगा लेंगे, तो जिससे कि क्या होगा, हमारा प्यारा सा organiser बन के रेडी हो जाएगा। तो चलिए मैं दोनों तरफ पहले सिलाई लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि ये किस प्रकार से बन के रेडी हुआ है। तो दोनों तरफ सिलाई लगाने के बाद अब ये देखिए इस प्रकार से हम इसको पलट लेंगे और ये देखिए कितना प्यारा सा organiser कपड़े रखने के लिए आप इसका यूज कर सकते हैं। किचन में आप इसका यूज कर सकते हैं, ड्रेसिंग टेबल पे आप इसका यूज कर सकते हैं, मेकअप की चीज़ें स्टोर करने के लिए बहुत ही यूजफुल है। और ये देखिए कितना प्यारा बन के रेडी हुआ है। ऐसा लग रहा है कि जैसे हमने इसे किसी चमकीले कपड़े से बना के रेडी किया है। तो यदि आपके पास भी इस प्रकार की कोई बोरी पड़ी हुई है जिसका आप यूज नहीं कर रहे हैं तो उस बोरी से आप इस प्रकार का organiser बना के रेडी कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा बन के रेडी होता है। आप इसे वॉश भी कर सकते हैं। तो ये देखिए कितने सारे कपड़े मैंने स्टोर कर लिए हैं और बहुत ही अच्छे से और बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाता है, बिल्कुल इजी तरीके से बन के रेडी हो जाता है। और कैसा बना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो, थोड़ा सा भी यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट करके भी बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए। और मेरे चैनल पे फ्रेंड्स इसी प्रकार के वीडियोस आते रहते हैं और आपको यदि किसी और टॉपिक्स पे वीडियोस देखना है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपके लिए वीडियोस बना के ज़रूर लेके आऊँगी। Thank you for watching my channel. मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट video में।